हेलो दोस्तों, अर्ली फाइनेंशियल AZadi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी महीना चल रहा है अप्रैल का, तो अप्रैल 20 से अप्रैल एंड तक कौन से बड़े डिविडेंड्स को हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं उसके बारे में हम वीडियो में बात करेंगे। छह कंपनियों के बारे में हम बात करने वाले हैं और ये कंपनियां पिछले कुछ सालों से कॉन्सिस्टेंट dividend पे कर रही है और इन कंपनियों की dividend यील्ड भी अगर हम बात करेंगे तो लगभग दो परसेंट या उससे ज्यादा की है दोस्तों। तो ये छह कंपनियां हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। अप्रैल महीने में उनके रिजल्ट्स भी आने वाले हैं। तो देखिए, पहला नाम है आपके सामने HCL Tech। दोस्तों, आईटी कंपनियों के रिजल्ट्स आने शुरू हो गए हैं। ऑलरेडी इंफोसिस और टीसीएस के रिजल्ट्स आए हैं और इंफोसिस के रिजल्ट्स का मार्केट ने एक बहुत ही शॉकिंग एक रिएक्शन भी दिया हुआ है क्योंकि रिजल्ट भी शॉकिंग आए हुए थे। खैर, HCL Tech पर फोकस करते हैं। 20 तारीख को उनके रिजल्ट्स आने वाले हैं और HCL Tech की तरफ से dividend भी डिक्लेयर होने वाला है और सब चीजें हम अर्ली फाइनेंशियल AZadi चैनल पर डिटेल में डिस्कस भी करने वाले हैं, तो चैनल को भी दोस्तों जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा। अब HCL Tech की पॉलिसी रही है कि वो जो भी पैसा कमाएंगे, ठीक है, सौ रुपया लेट से अगर वो प्रॉफिट करते हैं तो पचहत्तर रुपए या उससे ज्यादा वो dividend में पे कर देंगे। तो मैक्सिमम जो भी उनका प्रॉफिट रहने वाला है वो dividend में वो पे कर देने वाले हैं, ठीक है। अब कैसा उनका पिछले कुछ सालों का dividend रहा है, जैसे अभी अगर मैं शेयर प्राइस HCL Tech का लूं, देखिए अभी शेयर प्राइस तो गिरा हुआ है क्योंकि आईटी सेक्टर में अभी थोड़ा सेल ऑफ चल रहा है, 1043 में लेता हूं, ठीक है। अब ये 1043 का अगर मैं शेयर प्राइस लेता हूं HCL Tech का, और पिछले साल का जो उन्होंने dividend दिया था, पिछले साल उन्होंने 44 रुपीस का dividend दिया था, ठीक है, तो उसके हिसाब से अगर मैं देखूं तो dividend यील्ड बन रही है लगभग 4.2% की, जो कि एक अच्छी खासी यील्ड कही जा सकती है। और HCL Tech हर क्वार्टर, मतलब हर तिमाही में dividend भी डिक्लेयर करती रहती है। जैसे अभी ऑलरेडी तीन तिमाही खत्म हो चुकी है, जैसे अप्रैल से जून, फिर उन्होंने दस रुपए का dividend दिया था, फिर जुलाई से सितंबर का जो क्वार्टर था दस रुपए का dividend, फिर अक्टूबर से दिसंबर का जो क्वार्टर था दस रुपए का dividend, तो तीस रुपए का dividend ऑलरेडी HCL Tech की तरफ से जो फाइनेंशियल ईयर 23 आ चुका है। अब देखते हैं कि ये 44 का आंकड़ा HCL Tech की तरफ से पार होता है या नहीं, ये हमको अप्रैल 20 को पता चलने वाला है। और एक और इंपॉर्टेंट डेट है, वो है 28 अप्रैल, जो कि इस dividend की एक्स dividend डेट होने वाली है। तो वेट करते हैं हम लोग 20 अप्रैल का। दूसरी कंपनी है बजाज ऑटो, जो कि dividend और रिजल्ट्स दोनों ही डिक्लेयर करने वाली है और अप्रैल 25 को आपको नोट करके रखना है। Dividend साल में एक बार ही आता है बजाज ऑटो की तरफ से, इसीलिए और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है अप्रैल 25 की तारीख। तो देखिए, अभी अगर आप शेयर प्राइस देखेंगे 4253 रुपीस के आसपास में है और बजाज ऑटो का अगर हम dividend देखें, पिछला जो फाइनेंशियल ईयर था उन्होंने 140 का dividend दिया था और अभी अगर शेयर प्राइस देखेंगे चार है, तो dividend यील्ड अगर हम देखते हैं तो dividend यील्ड बन जाती है लगभग 3.3 परसेंट के आसपास की, जो कि एक अच्छी खासी यील्ड कही जाएगी जब बजाज ऑटो की बात कर रहे हैं। अब देखिए, जो भी dividend होता है, कोई भी कंपनी dividend दे तो बिल्कुल एक चीज ध्यान में रखिएगा कि dividend प्रॉफिट्स के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। कोई भी कंपनी dividend दे तो आप प्रॉफिट्स भी जरूर देखिए, प्रॉफिट्स बढ़ेंगे तो dividend भी बढ़ेगा, ये भी आपको ध्यान में रखना है। फाइनेंशियल ईयर 20 में 120 का dividend था, 2021 में 140, फिर 140 का dividend था। इंपॉर्टेंट रहेगा कि अब 140 का आंकड़ा बजाज ऑटो की तरफ से पार हो रहा है या नहीं हो रहा है। अब तीसरा नाम है दोस्तों H D F C A M C, mutual fund company है H D F C A M C, उनके भी रिजल्ट्स आने वाले हैं 25 अप्रैल को। Dividend डिक्लेयर होगा। अगेन बजाज ऑटो की तरफ बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि उनकी तरफ से भी dividend आता है। कब? साल में सिर्फ एक बार dividend आता है। और dividend पे आउट की अगर मैं बात करूं तो ये पिछले साल का जो dividend था लगभग चौसठ परसेंट का पे आउट था। पे आउट क्या होता है? मतलब कंपनी ने समझ लीजिए सौ रुपए का प्रॉफिट किया तो sixty four rupees as dividend उन्होंने अपने शेयर होल्डर्स के साथ डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो कंपनी का मैंने इससे पहले भी जो है सुने हुए हैं, उनकी मैनेजमेंट ट्रांसक्रिप्ट्स मैंने मैंने देखी हुई है। तो कंपनी ने कहा है कि जो dividend वाली जो चीज़ है ये इंक्रीज होती रहेगी, तो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। प्रॉफिट अगर होंगे, ज़्यादा बढ़ेंगे तो dividend का भी एक्सपेक्टेशन हो सकता है। तो कैसा dividend रहा है, पास डेटा देख लेते हैं। तो देखिए 2020 में अगर आप देखेंगे अट्ठाईस रुपए का प्रॉफिट, फिर 21 में चौंतीस रुपए का, और पिछले फाइनेंशियल ईयर में फोर्टी टू रुपीज का प्रॉफिट था। अभी शेयर प्राइस भी अच्छा खासा पिछले अगर हम एक साल की बात करें H D F C A M C का गिरा हुआ है। अगर अभी शेयर प्राइस देखेंगे अट्ठारह सौ सात रुपए के आसपास में है, ठीक है, अट्ठारह सौ सात रुपए है। तो dividend यील्ड जैसे पिछले साल 42 था तो मैं कैलकुलेट कर लेता हूं, dividend यील्ड हो जा रही है लगभग लगभग 2.3 परसेंट की, जो कि डिसेंट dividend यील्ड कही जा सकती है। अब देखना है कि 42 का आंकड़ा इस साल का जो dividend जो नंबर्स हैं वो पार होता है या नहीं। तो ये हमको कब पता चलने वाला है? 25 अप्रैल को दोस्तों। तो तीन नाम हुए हैं, तीन नाम और आने वाले हैं। आगे बढ़े उससे पहले दोस्तों आप अर्ली फाइनेंशियल AZadi ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहां पर मैं फ्री लाइव मास्टर क्लास लेता रहता हूं, साथ में यहां पर मार्केट से जुड़े इंपॉर्टेंट मटेरियल्स भी शेयर करता रहता हूं और मार्केट अपडेट्स से जुड़े इंपॉर्टेंट मैं क्यूरेट करके मटेरियल्स लाता हूं, उनको भी मैं जिन्होंने ऐप डाउनलोड किया है उनके साथ मैं शेयर करता रहता हूं। और साथ-साथ आप यहां पर बहुत सारे courses भी एक्सप्लोर कर सकते हैं जो कि बहुत बड़े डिस्काउंट में है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। अब चौथा नाम है दोस्तों nippon life AMC. ये भी H D F C A M C की तरह एक और नाम है जो dividend पे करती है। 25 अप्रैल को उनके भी रिजल्ट आने वाले हैं। जब dividend की हम बात कर रहे हैं तो साल में दो बार dividend आता है nippon life एएमसी के द्वारा, ठीक है। और इनका dividend पे आउट देखिए 96% पे आउट है, मतलब निपॉन अगर 100 रुपया कमा रही है तो ऑलमोस्ट 100 रुपए, मतलब छियानवे परसेंट तो ऑलमोस्ट सौ रुपए हो ही गया। छियानवे परसेंट उन्होंने पिछले साल एज dividend अपने शेयर होल्डर्स के साथ डिस्ट्रीब्यूट कर दिया था। और मैंने मैनेजमेंट की कमेंट्री भी पढ़ी हुई थी जहां पर उन्होंने कहा था कि फ्यूचर में भी ऐसा ही चलने वाला है, मतलब कंपनी जितना प्रॉफिट करेगी लगभग उतना ही dividend पे हो जाएगा। तो अब देखिए, जब हम निप्पॉन की बात कर रहे हैं तो यहाँ आपके साथ मैं शेयर कर देता हूँ। निप्पॉन लाइफ अभी शेयर प्राइस फिलहाल 239 चल रहा है, तो 239 का शेयर प्राइस है और पिछले साल की अगर मैं बात करूं तो उन्होंने कितना टोटल 11 रुपया का उन्होंने dividend डिक्लेयर किया था। तो इसका मतलब है उनकी dividend yield 4.6% की हो जा रही है ये 239 240 के प्राइस में। अच्छा, मैंने जैसे कहा दो बार साल में dividend आता है, तो ऑलरेडी फाइनेंशियल ईयर 23 एक dividend आ चुका है। कब? नवंबर के महीने में dividend आ चुका है। ये dividend 4 रुपया का उन्होंने डिक्लेयर किया हुआ था। तो इंपॉर्टेंट रहेगा अगेन कि 7 रुपया या उससे ज्यादा, इनफैक्ट 7 रुपए से ज्यादा अगर dividend होता है तो पिछले साल का रिकॉर्ड टूट सकता है। तो इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि क्या वो रिकॉर्ड टूटता है या नहीं टूटता है, क्या 11 रुपया से ज्यादा dividend आता है, उतना ही आता है या उससे कम आता है। हमको जिस दिन रिजल्ट आने वाले हैं 25 अप्रैल को, उस दिन आइडिया आने वाला है, फर्दर आइडिया आने वाला है दोस्तों। अगला नाम है, पांचवा नाम है टेक महिंद्रा दोस्तों। टेक महिंद्रा के रिजल्ट्स और dividend दोनों ही आने वाले हैं 27 अप्रैल को। Dividend भी डिक्लेयर होने वाला है, इनफैक्ट दो बार dividend टेक महिंद्रा की तरफ से होने वाला है। अब देखिए, टेक महिंद्रा dividend तो है ही, लेकिन dividend के साथ साथ रिजल्ट को लेकर भी टेक महिंद्रा बहुत ही फोकस में रहने वाला है। आप जैसे 17 अप्रैल जिस दिन मैंने वीडियो बनाया है उस दिन इन्फोसिस तो गिरा हुआ है, टेक महिंद्रा भी अच्छा खासा गिरा हुआ है, ठीक है, क्योंकि इन्फोसिस के थोड़े खराब जब नतीजे आए थे तो उसका भी बहुत कारण ऐसे भी लग रहे हैं कि टेक महिंद्रा या IT कंपनियों के लिए आने वाला समय जो है थोड़ा टफ रह सकता है। खैर, जब रिजल्ट आएंगे तो हमको पता चलेगा। फिलहाल 1030 का शेयर प्राइस है टेक महिंद्रा का। अप्रैल 27 को देखते हैं कि कैसा उनका रिजल्ट आता है। तो 1030 है और पिछले साल उन्होंने जो dividend दिया हुआ था, क्योंकि उनके स्पेशल dividend बहुत आते हैं, ठीक है, तो स्पेशल dividend को ही अगर हम मिला लेते हैं तो पिछले साल उन्होंने 45 रुपीज़ का dividend दिया था, जो कि अगर मैं अभी कंपेयर करता हूं तो ये dividend हो जाता है 4.4% की यील्ड हो जाती है, ठीक है। अब एक और चीज है, इस साल ऑलरेडी नवंबर के महीने में उन्होंने 18 रुपए का dividend दिया हुआ है। तो अब देखते हैं कि फाइनल dividend उनका किस हिसाब से आता है, क्या 45 पार होगा या नहीं, ये बोल पाना थोड़ा अब टफ हो गया है, क्योंकि देखिए पिछले साल उन्होंने, जैसे जुलाई का महीना आप देख रहे हैं, 15 रुपए का स्पेशल dividend भी दिया था। तो स्पेशल dividend इस साल आएगा नहीं आएगा, ये थोड़ा अभी बोल पाना थोड़ी जल्दबाजी है। ये मुझे लगता है जिस दिन 27 तारीख को रिजल्ट आएंगे उस दिन ही हमको ज़्यादा आइडिया आएगा, हमको पता चलेगा। तो यहाँ बहुत सारी चीज़ें रहने वाली है। रिजल्ट्स, dividend पर तो फोकस रहेगा ही, लेकिन रिजल्ट्स पर उससे ज़्यादा फोकस रहने वाला है, क्योंकि IT company पर अभी जिस तरीके से उथल पुथल चल रही है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ होने वाली है, ठीक है। अगला नाम है, आखिरी नाम है दोस्तों, bajaj holdings. अगेन 27 अप्रैल को रिजल्ट्स और dividend आने वाले हैं, dividend डिक्लेयर होने वाला है और साल में दो बार dividend डिक्लेयर होता है। किसका? bajaj holdings का। अब bajaj holdings मतलब ये जितनी भी कंपनियां हैं, जैसे बजाज ऑटो, फिर बजाज सर, बजाज फाइनेंस, उनको ओन एक्चुअली bajaj holdings ही करती है। तो 6110 का शेयर प्राइस अभी यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ। तो डिविडेंड्स की जब हम बात करेंगे तो पिछले फाइनेंशियल ईयर में एक सौ पंद्रह रुपए का उन्होंने dividend दिया हुआ था। किसने? बजाज होल्डिंग्स ने दिया हुआ था। ओके, तो dividend यील्ड अगर आप देखेंगे तो ये लगभग लगभग देख लेते हैं, ये आती है 1.9 परसेंट, मतलब दो परसेंट के आसपास ही ये dividend यील्ड इनकी भी आ रही है, दो परसेंट को जस्ट टच कर रही है। और 110 का dividend ऑलरेडी सितंबर के महीने में आ चुका है, इंटरिम dividend ये था बजाज होल्डिंग्स की तरफ से, तो ये फाइनल dividend यहाँ होने वाला है। जैसे पिछले साल इंटरिम dividend 90 का था, इस बार इंटरिम dividend 110 का था, फाइनल dividend पच्चीस रुपए का था। तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा कि जो पच्चीस रुपए का फाइनल dividend है इससे ऊपर आ रहा है या उसके आसपास या उससे नीचे आ रहा है, तो ये हमको पता चलेगा जिस दिन बजाज होल्डिंग्स के रिजल्ट आएंगे, जो कि 27 अप्रैल को आने वाले हैं दोस्तों। तो छह नाम हमने डिस्कस किए हैं। अर्ली फाइनेंशियल AZadi यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। हम लोग यहाँ पर dividend और पैसिव इनकम की एनालिसिस भी करते रहेंगे और जब रिजल्ट्स आएंगे तो आपके सामने और ज़्यादा डिटेल्स भी लेकर आएंगे। धन्यवाद आपके टाइम के लिए। Thank you दोस्तों।